अब मैंने आपको बोला कि बाइनरी फिजन कब करता है, जब सब कुछ अच्छी कंडीशन हो। आप कैसे खुद को प्रिपेयर करते हो कि अगर अच्छी कंडीशन होगी तो ऐसे रहूँगा, बुरी कंडीशन होगी तो इस तरीके से, मतलब we all prepare, हम खुद को प्रिपेयर करते हैं ना दोनों कंडीशन के लिए कि अच्छे में कैसे रहेंगे, दुख में क्या हो करेंगे। उसी तरीके से अब अमीबा के पास नेक्स्ट ऑप्शन आ चुका है। अब वो दुख में है, दुख इन the sense उसके पास अभी प्रॉपर न्यूट्रिशन, मतलब मैं कहूँ कि अनफेवरेबल कंडीशन अब उसके लिए आ चुकी है। पर उसको क्या करना है, उसको रिप्रोडक्शन करना है, तो वो क्या फॉलो करेगा यहाँ पे, मल्टीपल फिजन। अब मल्टीपल फिजन करना है। अब मैंने क्या बोला कि अनफेवरेबल कंडीशन है, अब दुख के समय आ चुका है, तो इसका मतलब ये तो नहीं ना कि वो अपनी सारी एक्टिविटी को एकदम अच्छे से जैसे पहले करता था वैसे ही करेगा, बिल्कुल नहीं। तो अब वो क्या करेगा, थोड़ा सा चेंजेस करेगा अपनी पूरे बॉडी में। अब देखते हैं वो क्या करता है। Amoeba stop the formation of pseudopodia. Pseudopodia मतलब पैर, मूवमेंट, अपनी मूवमेंट को थोड़ा कम करेगा कि नहीं अभी अभी मेरे पास खाना नहीं है, और अपनी एनर्जी को थोड़ी यूटिलाइज करेगा, तो क्या करेगा, अपने आप को रोकेगा थोड़ा। और क्या करेगा, एंड there by movements, अगर सूडोपोडिया की फॉर्मेशन रुक गई तो अपनी मूवमेंट को रोक देगा। जाहिर सी बात है खाना और हर चीज़ों का अभी बोलते हैं ना अकाल पड़ा हुआ है, नहीं है उतनी कंडीशन अच्छी, तो उसमें वो अपने आप अपनी एनर्जी को सेव करेगा, अपने जो बचाए हुए चीज़ें उनको स्टोर करेगा। तो अब अनफेवरेबल कंडीशन में लड़ने के लिए अमीबा तैयार हो चुका है, तो वो क्या कर रहा है, फॉर्मेशन ऑफ सूडोपोडिया को स्टॉप करेगा। It means form movement को स्टॉप कर देगा। एंड there is because, और ये क्यों कर रहा है ऐसे ही खुशी में, no, there is a lack of food और any other type of condition which is required. तो एक एडवर्स कंडीशन अब उसकी लाइफ में आ चुकी है। Now it becomes rounded, और ये देखो अभी ये न्यूक्लियस है और इसके it will form a protective covering around the plasma membrane. तो जब ये कवरिंग बहुत ही एक प्रोटेक्टिंग हो जाएगी, और अब ये जो अमीबा जो कैद है प्रोटेक्टिव कवरिंग में, उसको बोलते हैं सिस्ट। अब इसको याद कैसे करोगे, मल्टीपल फिजन में सबसे पहले लिख देना अगर एग्जाम में आया कि अनफेवरेबल कंडीशन होगी तभी भाई ये होगा, हो गया। उसके बाद लिख दो कि अभी अनफेवरेबल कंडीशन आई है तो कौन सा स्टेप लेगा अमीबा, अपने आप को चारों तरीके से प्रोटेक्ट करेगा। प्रोटेक्टेड अमीबा को क्या बोलेंगे भाई, सिस्ट बोलेंगे। सो now cyst का फॉर्म हो गया। अब क्या होगा अंदर, अंदर क्या, अभी अंदर भी कुछ हो रहा है। So many nuclei are formed by the repetitive repetitive nuclear division in the cyst, मतलब कैरियोकाइनेसिस उसमें होता जा रहा है। मैंने क्या बोला था, अमीबा माइटोसिस परफॉर्म कर रहा है, तो वहां पे न्यूक्लियर डिवीजन हुआ, न्यूक्लियस बन गया।
It is followed by cytoplasmic division and thus many amo amoebules are formed. अंदर ही, सिस्ट के अंदर ही वो बैठे हुए हैं, अमीबा खुद को डिवाइड कर रहा है, न्यूक्लियस भी बांट रहा है, साइटोप्लाज्म करके नए एमोबुली भी बना चुका है, बैठा हुआ है शांति से। अब अब वेट कब करे, किसका वेट करेगा? फेवरेबल कंडीशन होगा। क्यों? Basically it is a parent cell, वो अपने बच्चों को ऐसे ही नहीं छोड़ देगा ना सराउंडिंग में। कब का वेट करेगा? जब कंडीशंस, वो एडवर्स कंडीशन जब अच्छी फेवरेबल कंडीशन में बदल जाएंगी। तो cyst breaks upon an arrival of favourable condition and सारे अमीबा रिलीज हो जाएंगे सराउंडिंग में। So all amoeba now free to have a good, मतलब अभी अपनी लाइफस्टाइल है, अपने हिसाब से जिएंगे। So let's conclude the multiple fission again. Multiple fission में क्या हो रहा है? अनफेवरेबल कंडीशन है, अमीबा, पेरेंट अमीबा बहुत स्मार्ट है, उसने क्या किया, अपने आप को प्लाज्मा मेम्ब्रेन को प्रोटेक्टिव बनाया, खुद अंदर जाके बैठा। इस स्ट्रक्चर को अब सिस्ट बोलेंगे। और अब ये सिस्ट क्या करने वाले हैं, अंदर ही बैठ के अमीबा अपने आप को न्यूक्लियर डिवीजन, साइटोप्लाज्मिक डिवीजन करने लगा। फिर ये लोग अब सब किसका वेट कर रहे हैं, मतलब parent with their kids, they are waiting for कि भाई फेवरेबल कंडीशन अब हो जाए, then we will move ahead. और उसके बाद जैसे ही arrival of favourable condition, they all free, cyst को ब्रेक किया जाता है और सारे एमोबिली रिलीज हो जाते हैं बाहर। So this is about the multiple fission which is taken, which is done by amoeba. Now what is budding? अब बडिंग में मैं यूनिसेलुलर एक ऑर्गेनिज्म, एक फंजाई का एग्जांपल दूंगी, ईस्ट। ईस्ट से आप बहुत ज़्यादा फैमिलियर हो। हमने in your ninth class you must have heard about this, इसके यूज पे, इसके एप्लीकेशन में, जहाँ पे वाइन प्रोडक्शन था, जहाँ पे ब्रेड की एक थी। और अगेन इन सेकेंड चैप्टर जब मैंने एनारोबिक रेस्पिरेशन एक्सप्लेन किया तो मैंने वहाँ भी बोला था कि ईस्ट ईस्ट जो है वो जो स्पॉन्जी एक टेक्सचर है ब्रेड का, इसके लिए आया है। याद करो वो शैम्पेन की बॉटल जहाँ से सी ओ टू रिलीज हुआ था because of the yeast, जो क्या कर रहा था, एनारोबिक रेस्पिरेशन, मतलब फर्मेंटेशन। तो अब ईस्ट के बारे में तो इतना कुछ पता है उसके एप्लीकेशन के बारे में, बट वो अपने आप को मल्टीप्लाई कैसे करता है वो देखते हैं। और वो अपने आप को मल्टीप्लाई करता है बाय the method budding. अब बडिंग क्या है? Yeast cell produces two daughter nuclei by mitotic division. ये माइटोसिस कॉमन रहेगा एसेक्सुअल मेथड में, क्योंकि एसेक्सुअल मेथड की ही खास बात है, जैसा पेरेंट सेल वैसी डॉटर सेल। तो इसके लिए हमेशा ये याद रखो कि होना कुछ एक ही टाइप का सेल डिवीजन है, that is mitosis. Now a small bulge will appear on the surface of parent cell. तो चलो ढूंढते हैं इस प्रेजेंटेशन में कहाँ है। यस, या this is the bulge जो फॉर्म हो गया।
One of the two daughter nuclei enters to this bud. तो अब न्यूक्लियाई एंटर करेगा, अभी दूसरे को भी तो देना है ना, दोनों न्यूक्लियस के पास तो रहना चाहिए ना सारे कैरेक्टर्स आगे, अब उसको आगे अपनी लाइफ अकेले जीनी है तो। So after the sufficient growth, ऐसे नहीं कि बस न्यूक्लियस दे दिया and let's get out, no, not at all. After the sufficient growth, bud separates from the parent cell and starts to live an independent life. So this is budding. Yeast को याद कर लेना because it is a unicellular organism. और ये कौन सा मेथड फॉलो कर रहा है एसेक्सुअल का? बडिंग। और yeast, you all are very familiar with this organism, but इसके रिप्रोडक्शन के लिए बडिंग को ध्यान में रखना। बडिंग मतलब bulge. Now this is about the asexual method in unicellular organism. अब मल्टीसेलुलर कैसे करेंगे? अब जो ऑर्गेनिजम्स आने वाले हैं, जो एग्जाम्पल्स आने वाले हैं, उनको ऑलरेडी आपने अपने एनिमल क्लासिफिकेशंस में थोड़ा बहुत जान लिया है। अब मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिज्म में क्या क्या है, let's see. Fragmentation, Spirogyra. Spirogyra था आपके नाइन्थ क्लास में प्लांट क्लासिफिकेशन में, थैलोफाइटा का एक एग्जाम्पल है Spirogyra. The body of the parent organism breaks up into many fragments and each fragment starts to live as an independent new organism. See, मैंने क्या वो एक वर्ड यूज किया था एसेक्सुअल मेथड में, फास्ट रिप्रोडक्टिव मेथड है। इससे फास्ट क्या होगा? फ्रेगमेंट टूटे और नए नए ऑर्गेनिज्म उससे बन गए। अब स्पायरोगायरा में थोड़ा देखते हैं डीपली जाके कि करता क्या है वो। Whenever there is a plenty of water, again favorable condition होगी तभी तो फ्रेगमेंट होगा ना, and nutrients are available to Spirogyra, उसको खाना पीना अच्छा दे दोगे, its filaments grow up very fast and breaks up into many small fragments, और एक हर एक जो फ्रेगमेंट होगा वो एक इंडिपेंडेंट स्पायरोगायरा आगे चलकर बन जाएगा। तो this is the example of asexual method in multicellular organism. What is next? अभी वही स्पायरोगायरा को ही कंटिन्यू करती हूँ। फ्रेगमेंटेशन का मैंने एक एग्जाम्पल दिया स्पायरोगायरा का, क्लास कौन सी थी? थैलोफाइटा का मैंने दिया, प्लांट को थोड़ा याद करो। अब मैं एक एग्जाम्पल दे रही हूँ साइकॉन का। साइकॉन जो है पोरीफेरा का है। एनिमल क्लासिफिकेशन को फिर से याद करो। See, you all are in tenth, you have to link हर चीज़ को आपके चैप्टर सिक्स से भी चैप्टर थ्री का जो कनेक्शन है you have to link. अगर ये लिंक आप अच्छे से कर पाओगे तो चीज़ों को याद करना, चीज़ों को समझना बहुत आसान हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल, अगर आज ये साइकॉन आप जान गए कि ये फ्रेगमेंटेशन से डिवाइड कर रहा है, तो एनिमल क्लासिफिकेशन में अगर साइकॉन के बारे में क्वेश्चन पूछा जाएगा, don't you think you can write this line कि they are also the sycon is dividing or reproducing by the asexual method and more specifically fragmentation. अब पोरीफेरा की क्लास का था और मैंने वहाँ पे बोला था कि बहुत ही गुड एबिलिटी ऑफ रीजनरेशन है। गुड एबिलिटी ऑफ रीजनरेशन इसीलिए है कि मुझे पोरीफेरा को जो ये ग्रुप है इसका जो साइकॉन उसको तोड़ दो तो भी मैं एक नया नया साइकॉन बन जाऊंगा। So if the body of the sycon breaks up accidentally into many fragments, each fragment फिर से क्या करेगा, एक नई लाइफ, एक नया साइकॉन बन जाएगा। So that's why that's why when I was explaining you the phylum Porifera, I have written this line, good ability of regeneration because of asexual method plus fragmentation. अच्छी कंडीशन दो, खाना पानी अच्छे से दे दो, साइकॉन टूट भी गया तो भी कुछ फर्क नहीं पड़ता, एक नया ऑर्गेनिज्म बनेगा। Now regeneration बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है इसका प्लेनेरिया। प्लेनेरिया देख के कुछ याद आया? यस, डेफिनेटली याद आना ही चाहिए। ऑर्गन ग्रेड का एक है, ऑर्गन सिस्टम नहीं हुआ था, मतलब ऑर्गन्स बन चुके थे बट ऑर्गन्स में बात नहीं हो रही थी। हमें कैसा है, हमें सब ऑर्गन्स है और हमें कोऑर्डिनेशन है, बट प्लेनेरिया में नहीं है। तो अब प्लेनेरिया कैसे रिप्रोड्यूस करता होगा, let's see. Planaria is very smart. Planaria breaks up its body into two parts and thereafter each part regenerates remaining part of the body and thus two planarias are formed. इसको बोलते हैं रीजनरेशन। जो लिजार्ड, जो आपकी छिपकल, जो घर में छिपकली पाई जाती है, वो लिमिटेड रीजनरेशन करती है। मतलब अगर उसकी टेल को काट दिया तो उतना ही पार्ट ग्रो होगा, एक नई छिपकली नहीं बन जाएगी, नया लिजार्ड नहीं बन जाएगी, तो उसको बोलते हैं limited. In this case look at this planaria, इसने अपने आप को दो पार्ट में डिवाइड कर लिया और आगे के दो नए प्लेनेरिया बना भी लिए, तो ये क्या है, रीजनरेशन। तो हमने मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म में तीन एग्जांपल्स कवर किए, सॉरी दो। फ्रेगमेंटेशन किया, फ्रेगमेंटेशन में स्पायरोगायरा देखा, फिर साइकॉन को थोड़ा याद किया, फिर रीजनरेशन पे आए, और अब एक और देखते हैं बडिंग। हाइड्रा बहुत कॉमन है और कैसे करता है इसको, don't get confused with yeast, इसकी बडिंग थोड़ी सी डिफरेंट है। ये क्या करता है, अंडर फेवरेबल कंडीशन, सबको ये रिप्रोडक्शन कब करेंगे, जब फेवरेबल कंडीशन होगी, ये बात हमेशा याद रखना।
And out growth, yeast में भी आउट ग्रोथ फॉर्म हुई थी, बल्ज फॉर्म हुआ था, इसमें भी होगा by the repetitive division of regenerative cell. कुछ सेल जो बार बार रिपीटेटिव डिवीजन कर सकती हैं उनमें क्या होगा, एक सेल। तो यहाँ पे फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे देखो, ये जो सेल्स हैं they are regenerative in nature, so they are going to divide, repetitive division होगा और एक क्या फॉर्म होगा, bud. The bud grows up progressively and finally form a small hydra. I can say a very another word that is baby hydra. Baby hydra form होगा। अब अगर बेबी हाइड्रा है तो उसको खाना पानी तो देना पड़ेगा ना, तभी तो वो ग्रो होगा। तो कैसे होगा? डर्मल लेयर और डाइजेस्टिव कैविटी से। डाइजेस्टिव कैविटी जो पेरेंट हाइड्रा है वो किसके साथ शेयर कर लेगा? ये जो बेबी हाइड्रा उसके साथ शेयर कर लेगा अपनी स्किन और डाइजेस्टिव कैविटी। मतलब मैं जो खाऊं वो तू भी खा। तो ये ये इससे हो गया। और उससे क्या होगा, अब न्यूट्रिशन मिलते रहेंगे बेबी हाइड्रा को पेरेंट हाइड्रा से, तो हाइड्रा भी ग्रो होता रहेगा। फिर आगे क्या होगा, एक ऐसा स्टेज आएगा जहां पे सपरेशन होगा, तब जब जो बेबी हाइड्रा है, जो बडिंग हाइड्रा है, उसको जब एक कॉन्फिडेंस आ जाएगा कि no I now I can live my life independently, तब वो क्या करेगा, पेरेंट हाइड्रा को छोड़ देगा। So that's what I have written in this slide. Parent hydra supplies nutrition to the budding hydra. कैसे? Dermal, dermal layer and digestive cavity share करके। Budding hydra separates from the parent hydra and start to live an independent life when it grows up and becomes able to lead an independent life. तो ये हो गया budding. Now at the end, very important part, vegetative propagation. ये सभी ने देखा है, ये बहुत कॉमन है। अब पहले जो हमने देखे, स्पायरोगायरा को देखा या साइकॉन को देखा, अमीबा भी देख कंसिडर कर लिया जाए, तो ये सब साइंटिफिकली हम ये इसको लैब में देख सकते हैं, जब हम इसको अच्छे एक्सपेरिमेंट में देख सकते हैं। बट ये जो वेजिटेटिव प्रोपोगेशन है ये आप अपने घरों में भी देख चुके हो। कैसे है, क्या है वेजिटेटिव प्रोपोगेशन, थोड़ा एक बार देखते हैं। Reproduction in plants with the help of vegetative parts like root, stem, leaf and bud is called as vegetative propagation. एक स्टेज जो है जहां से वेजिटेटिव पार्ट से रिप्रोडक्शन होगा उसको बोलते ही हैं, वो जो पार्ट है उसको बोलते हैं वेजिटेटिव पार्ट। कौन कौन से पार्ट है बच्चों? Root, stem, leaf and bud. Now What happens actually? अब मैंने बता दिया कि वेजिटेटिव पार्ट है, मैंने उसके एग्जाम्पल्स भी दे दिए, रूट है, स्टेम है, बट अलग अलग ये जो वेजिटेबल्स हैं या जो आ, कुछ ये हैं सैम्पल्स हैं, उनमें कैसे, उनमें क्या है ऐसा। तो let's see, vegetative propagation potatoes में भी होता है। अभी एग्जाम्पल कैसे, अपने एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से कैसे याद करना है, potatoes, bryophyllum, sugar cane, carrot, चार को याद रखो। ये सब क्या करते हैं, वेजिटेटिव प्रोपोगेशन। ये लिख दोगे एग्जाम में एंड you are expecting कि पूरे मार्क्स मिलेंगे, नहीं, you have to right कि उस वेजिटेटिव प्रोपोगेशन को करने के लिए उनके पास कौन सा पार्ट है जो वेजिटेटिव प्रोपोगेशन करने वाला है। तो in potatoes eyes presence, eyes जो है देखो आलू में, देखो घर में रखा हुआ आलू, उसमें जाके चेक करो होगा। ब्रायोफाइलम, it's a, इसकी जो वेजिटेटिव पार्ट है it is present on the leaf margin. Coming to sugar cane and grasses, buds are present on the nodes. गन्ने में, शुगर केन में नोड नोड्स रहते हैं, उसमें वो उसका वेजिटेटिव प्रोपोगेशन है। मतलब इससे चलकर एक आगे नया रिप्रोडक्ट, एक आगे मतलब पोटैटो की जर्नी दूसरी स्टार्ट कहाँ से होगी, उसके आइस में जो प्रेजेंट है on the tubers, it will uh, cause a new generation to come out. Then at the end carrot and radish, definitely क्या लगाते हो उसका, उसको grow करने के लिए आगे चल के root. So this is about the vegetative propagation. Now at the end, don't get confused, I will take a quick revision also of all these multicellular organism. But at the end, spore formation. Spore formation को फिर से याद कर लो। ब्रेड रखा हुआ है घर में, एक डब्बे में बंद कर दो और उसको मस्त डब्बे में बंद करो, या फिर I can say एक ऐसी जगह पे रखो जहाँ पे ऑक्सीजन है और मॉइस्चर है थोड़ा। थोड़े दिनों पे बाद जाओगे तो एक हरी थोड़ी ब्लूइश ग्रीन की एक परत दिखाई देगी। ये परत क्या है, वो लेयर क्या है, वो कुछ नहीं, वो क्या है, एक फंजाई है, that is known as mucor. अभी म्यूकोर क्या है, it's had as a filamentous body और इसके पास क्या है, sporangia. Once the spores are formed, sporangia are burst. जे उसमें क्या होगा ना, ये स्पोरेंजिया जो स्पोरेंजिया है ना, इसमें बहुत सारे स्पोर्स ना फॉर्म होते जाएंगे। उसके बाद जैसे ही पूरा स्पोर फॉर्मेशन खत्म हुआ, ये क्या हो जाएगा, ब्लास्ट, बर्स्ट आउट। जैसे ही बर्स्ट आउट होगा, जहां पे स्पोर्स गिरेंगे वहां पे एक नई कॉलोनी ऑफ फंजाई बन जाएंगे। तो जैसे ही नई कॉलोनी ऑफ फंजाई बन जाएंगे, Again उसका मल्टीप्लिकेशन वही तो उसका रिप्रोडक्शन है। So let's conclude this slide. They have uh, spores, uh, fungi like mucor have filamentous body. They have sporangia. Once the spores are formed, sporangia burst out and spores are released. Spores germinate in the moist and warm places and now new fungal colony form हो गई, मतलब रिप्रोडक्शन हो गया। तो एक स्पोर फॉर्मेशन फॉर्मेशन से हो गया reproduction. So now let's just revise कि मल्टी सेलुलर में, यूनिसेलुलर तो अभी आपको याद हो गया, मल्टी सेलुलर में क्या देखा है, और what we what we will do, we will revise all the slides which we have completed for asexual method. So let's go for first on first slide. Okay, तो unicellular asexual reproduction in unicellular organism we have started from this only. फिर हमने देखा बाइनरी फिजन। बाइनरी फिजन में हमने देखे तीन example, simple amoeba, transverse paramecium, longitudinal क्या था, यूग्लीना। यस। फिर कंडीशन थोड़ी वर्स्ट हो गई, अनफेवरेबल हो गई, तो क्या हुआ, मल्टीपल फिजन हुआ। मल्टीपल फिजन कौन करने वाले हैं, एग्जाम्पल किसका देखा, अमीबा। सो I think आपको भी अभी समझ में आ चुका होगा कि अमीबा कितना स्मार्ट है। फेवरेबल कंडीशन रही तो भी उसके पास एक तरीका है रिप्रोडक्शन का, और अनफेवरेबल रही तो भी उसके पास एक तरीका है। फिर हम आए बडिंग पे, जिसमें हमने एग्जाम्पल लिया हमारे फेवरेट एग्जाम्पल को, ईस्ट को। Why yeast is so favourite to us? Because bread का स्पॉन्जी नेचर, शैम्पेन की सी ओ टू की bubbles, all because of the this body that is yeast. और ईस्ट ने क्या फॉलो किया, बडिंग। बडिंग मतलब बल्ज फॉर्मेशन। Then हम आए asexual reproduction in multicellular organism. Fragmentation देखा, स्पायरोगायरा को याद किया। क्लास कौन सी थी, थाइलोफाइटा। फिर हम आए साइकॉन में। साइकॉन क्या था, पोरीफेरा ग्रुप का था। गुड रीजनरेशन कैपेबिलिटी है because asexual method है और उसमें भी फ्रेगमेंटेशन है। फिर से भूलना मत, क्योंकि सब के सबको क्या चाहिए, फेवरेबल कंडीशन चाहिए, मतलब अच्छा खाना पानी दोगे तो सब अच्छे से करेंगे। Then regeneration आए, रीजनरेशन में प्लेनेरिया को देखा, और आपको याद दिलाने के लिए, मतलब आपको ये टर्म रीजनरेशन का ना भूले, हमेशा अपने दिमाग में लिजार्ड को याद रखना। लिजार्ड क्या करती है, लिमिटेड रीजनरेशन करती है, but planaria is more smart than lizard. तो वो क्या करता है, रीजनरेशन मतलब दो पार्ट में डिवाइड होके पूरा ऑर्गेनिज्म बना देगा। उसके बाद आए बडिंग में, parent hydra to baby hydra, और जैसे ही एक कॉन्फिडेंस आ जाता है बेबी हाइड्रा को, now I can live my life independently, तो वो दोनों अलग हो जाते हैं। और कैसे न्यूट्रिशन का ट्रांसफर हो रहा था बच्चों? Yes, you are right, that is by sharing the digestive cavity and the dermal layer.
And at the end vegetative propagation. Vegetative propagation में potato, sugar cane, carrot and bryophyllum देखा। एग्जाम में बहुत पूछते हैं कि ब्रायोफाइलम में ऐसा क्या प्रेजेंट है जहाँ पे वेजिटेटिव प्रोपोगेशन होता है। And at the end spore formation. Spore formation में ब्रेड देखा, ब्रेड में होने वाले उस फंजाई की ग्रोथ को देखा, वो फंजाई न्यू कॉलोनी कैसे फॉर्म करता है बाय the spore formation, जो कहाँ पे जो स्पोर्स कहाँ पे बनते हैं, in the structure of sporangium. जैसे ही स्पोर्स फॉर्म हो जाएंगे ये स्पोरेंजियम बर्स्ट हो जाएगा, स्पोर्स रिलीज हो जाएंगे और न्यू फंजाई फॉर्म हो जाएंगे। तो this is about the asexual reproduction in the organism. Next video will start with the sexual reproduction. So that's why at the end we will study sexual reproduction in the next lecture. So next lecture we are going to meet इसके लेवल के इस इस क्लास के ऑर्गेनिजम्स कैसे रिप्रोडक्शन करते हैं, और more specifically in sexual reproduction we are going to learn about plants and us, very interesting about us. So next video ये सब स्टार्ट होगा। Till that time you have to revise about all thing about asexual reproduction. Thank you.